हे गाइस, कैसे हैं आप सब? I hope you are doing well. I am Sandeep, welcome to CSC circle. तो हम लोग डिस्कस कर रहे थे UPPCS 2020 test series, ठीक है। और ये इसकी टेस्ट सीरीज है, टेस्ट सीरीज नंबर 13, ठीक है, मतलब 13 टेस्ट सीरीज नंबर है। इससे पहले हम लोगों ने 1 से 12 तक सॉल्व कर लिए हैं। अगर आप लोगों ने वो नहीं देखे हैं तो मैंने उनके प्लेलिस्ट बना दी है। आप मेरे यूट्यूब चैनल पर जाएँ, उसको सब्सक्राइब करें और उसकी प्लेलिस्ट पर जाएँ, आपको सारे वीडियो वहाँ पर आपको मिल जाएंगे जो आप देख सकते हैं। और ये बहुत ही अच्छे इसमें क्वेश्चन इंक्लूड किए गए हैं। और ये 13 का फर्स्ट पार्ट है, ठीक है। इसको हम टोटल सेकंड मतलब दो पार्टों में डिवाइड कर रखा है। 75 क्वेश्चन इसमें हम लोग सॉल्व करेंगे और 75 क्वेश्चन जो है सेकेंड पार्ट में सॉल्व करेंगे, क्योंकि फर्स्ट पार्ट में सॉल्व करते हैं तो बहुत बड़ा जो है मतलब ये हो जाता है, ठीक है। तो इसमें आप लोगों को भी दिक्कत होती है, तो इसे फर्स्ट एंड सेकेंड पार्ट में मैंने डिवाइड कर दिया। पहले तो फर्स्ट में ही करता था, लेकिन अब जो है फर्स्ट और सेकेंड दो पार्टों में डिवाइड कर दिया गया है, तो आप लोग इसको देख सकते हैं, ठीक है। और इसे देखकर इसको रिवाइज करने के लिए अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो मैं इसको टेलीग्राम पे शेयर कर देता हूं। आप लोग टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिए, वहां से आप लोग इसको देख लीजिएगा, मतलब डाउनलोड कर लीजिएगा, वहां से आपको कोई भी प्रॉब्लम फेस नहीं करनी पड़ेगी, ठीक है। तो चलते हैं क्वेश्चन नंबर फर्स्ट पे। तो इसमें कहा गया है कि निम्नलिखित निम्नलिखित कथनों में कौन सा कथन सत्य है ये बताना है। तो फर्स्ट है कि राजस्व प्राप्तियों के बदले सरकार को कोई भुगतान नहीं करना पड़ता है। सेकंड है पूंजीगत प्राप्तियों का संबंध उसी वित्तीय वर्ष से होता है। तो देखो सेकंड स्टेटमेंट ये गलत है, क्योंकि उसी वित्तीय वर्ष से नहीं होता है। जो पूंजी प्राप्तियों का संबंध होता है ये अगले वित्तीय वर्ष के, के लिए होता है, ठीक है। तो ये तो हमारा गलत हो गया। और इसमें जो ये हमारा पूंजी प्राप्तियाँ होती हैं इनके लिए हमको भुगतान भी करना पड़ता है, तो ये तो हमारा स्टेटमेंट गलत हो गया। लेकिन फर्स्ट वाला सही है कि राजस्व प्राप्तियों के लिए सरकार प्राप्तियों के बदले सरकार को कोई भी भुगतान नहीं करना पड़ता है, ठीक है। और ये जो इसके साथ साथ जो हमारी ये सार्वजनिक क्षेत्र की कंपनियां यानी पीएसयू होते हैं, उनका जो लाभांश हमको मिलता है उसके लिए भी कोई भुगतान नहीं करना पड़ता है। तो ये हमारा फर्स्ट स्टेटमेंट सही हो गया, केवल एक ही ए ऑप्शन सही है इसका, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट में। नेक्स्ट है सूची एक को सूची दो से मिलान करना है। तो इसमें देखो दिए गए हैं स्थान दिए गए हैं और उनकी स्थापना वर्ष दिए गए हैं कि किसका कब मतलब संस्थान और स्थापना वर्ष हैं कि कब किस संस्थान की स्थापना की गई है। तो देखो जीवन बीमा निगम की बात करें तो इसकी 1956 में इसकी स्थापना की गई थी, ठीक है। और आयात निर्यात बैंक की बात करें तो इसकी स्थापना हमको देखने को मिली थी जो है एक जनवरी उन्नीस सौ बयासी में, ठीक है। और नाबार्ड की बात करें तो नाबार्ड की स्थापना हमें 12 जुलाई 1982 को हुई थी। और क्षेत्रीय ग्रामीण बैंक की तो ये 1975 में इसकी स्थापना हुई थी। तो हमारा ती चार तीन चार तीन और एक दो, चार तीन एक दो हमारा कौन सा ऑप्शन होगा? देखो डी ऑप्शन हमारा सही है, ठीक है, चार तीन एक दो। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट है ऐसा विकास जिसमें आर्थिक विकास की उच्च दर से जनित राष्ट्रीय आय के वितरण में समाज के सबसे कमजोर वर्ग के लोगों को उचित हिस्सा मिल मिले तो उसे क्या कहते हैं? तो ऊर्ध्वाधर विकास, सेकंड है क्षैतिज विकास, सी ऑप्शन है कि समावेशी विकास और डी है संतुलित विकास। तो देखो ये सी ऑप्शन सही है जो है समावेशी विकास के बारे में बात करता है, क्योंकि ऐसा विकास जिसमें आर्थिक विकास की उच्च दर से जनित राष्ट्रीय आय के वितरण में समाज के सबसे कमजोर वर्ग के लोगों को उचित हिस्सा मिले उसे हम समावेशी विकास कहते हैं। तो सी ऑप्शन इसका सही हो जाता है। चलते नेक्स्ट क्वेश्चन पे। क्वेश्चन नंबर फोर इसमें कहा गया है कि वस्तुओं के लिए वस्तुओं पर लगाए गए जो कर उसकी मात्रा के आधार पर ना लगाकर मूल्य अनुसार लगाए जाते हैं कहलाते हैं। ए ऑप्शन है एड वैलेरम, सेकेंड है बी ऑप्शन है कि सॉफ्ट टैक्स, सी है रिबन टैक्स और डी है बैड टैक्स। तो इसका ए ऑप्शन सही है, जो एड वैलेरम के आधार पर लगाए जाते हैं, मतलब जो मूल्य अनुसार लगाए जाते हैं उसे एड वैलेरम के में रखा जाता है, ठीक है, उसे एड वैलेरम टैक्स कहते हैं, ठीक है। और जो मात्रा के नाम से होते हैं उसे आ, मतलब उसे ड्यूटी मतलब टैक्स कहते हैं, जैसे शुल्क होता है उनके उनको उसमें बांटा जाता है। तो हमारा ये एड वैलेरम होता है जो मूल्य अनुसार लगाया जाता है वस्तुओं पर, ठीक है। तो ए ऑप्शन हमारा सही हो जाता है इसका। चलते हैं नेक्स्ट में। नेक्स्ट में निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है। तो फर्स्ट है इसमें बैंक दर की नीति है, और सेकंड है खुले बाजार की क्रियाएं हैं, और थर्ड है कि परिवर्तनशील आरक्षण अनुपात है। तो उपरोक्त में से साख नियंत्रण के परिमाणात्मक उपाय हैं। तो ये परिमाणात्मक उपाय बताना है कि कौन से हैं साख नियंत्रण के, ठीक है। तो इसके बारे में बात करना है। तो देखो जो ये हमारे साख नियंत्रण के उपाय है, ये आरबीआई जो है इसका प्रयोग करती है। आरबीआई के द्वारा हम साख को नियंत्रित करते हैं। तो ये तीनों के तीनों जो उपाय आपको देखने को मिलेंगे, ये तीनों जो है आते हैं, जो ये बैंक दर की नीति है, खुले बाजार की क्रियाएं हैं और परिवर्तनशील आरक्षण अनुपात है, ठीक है। तो ये तीनों के तीनों हमारे जो है साख नियंत्रण के परिमाणात्मक उपाय हैं, मतलब quantitative measure of credit control है, ठीक है। और ये आरबीआई द्वारा इनका प्रयोग किया जाता है। तो ए ऑप्शन हमारा सही हो जाता है, एक दो और तीन, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में। नेक्स्ट में कहा गया कि निम्नलिखित में से कौन सा दर्रा तवांग घाटी होकर तिब्बत का मार्ग प्रदान करता है। तो तवांग घाटी से कौन सा दर्रा निकलता है? तो फर्स्ट है कि ए ऑप्शन दिफू, बी ऑप्शन है बड़ा लाचा, सी है बोमडिला और डी है कि यांगपा यांग यांग्याप। तो ये सी ऑप्शन सही है। जो बोमडिला दर्रा है ये देखने को मिलता है हिमाचल प्रदेश में, ठीक है, हिमाचल प्रदेश में देखने को मिलता है। इसी यही तवांग घाटी से होकर जाता है जो तिब्बत को जोड़ता है, जिसे हम तिब्बत में सफ़र करते हैं, मतलब तिब्बत को जाने का रास्ता प्रदान करता है, ठीक है। ये बोमडिला दर्रा में होकर जाया जाता है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट है निम्नलिखित पर्वतों में कौन सा दक्षिण से उत्तर सही क्रम है? तो ए ऑप्शन है तो इसमें मैकाल, सतमाला और अजंता, राजमहल। बी ऑप्शन है सतमाला, अजंता, मैकाल, राजमहल। सी है अजंता, राजमहल, मैकाल, सतमाला और डी ऑप्शन है कि राजमहल, अजंता, सतमाला, मैकाल। तो इसमें बताना है कि पर्वत श्रेणियों का क्रम उत्तर से दक्षिण की ओर, मतलब दक्षिण से उत्तर की ओर क्रम बताना है, ऐसे मतलब ऐसे क्रम बताना है। तो इसमें देखो जो इसमें आपको देखने को मिलेगा सबसे पहले, तो ये सबसे पहले आपको सतमाला देखने को मिलेगा महाराष्ट्र में, उसके बाद अजंता देखने को मिलेगा, ये भी महाराष्ट्र में है ये श्रेणी है। और मैकाल जो आपको देखने को मिलेगा ये एमपी में पड़ता है, ठीक है, एमपी में ये मैकाल श्रेणी है। और राजमहल आपको देखने को मिलेगा झारखंड वाले क्षेत्र में, ठीक है। तो ये हमारा बी ऑप्शन इसका सुमेलित है, क्योंकि सतमाला, अजंता, मैकाल और राजमहल, ठीक है। सबसे पहले सबसे दक्षिण में अजंता, सतमाला, उसके बाद अजंता, फिर मैकाल और राजमहल पड़ता है, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट में कहा गया है कि निम्नलिखित में से कौन सा सही सुमेलित नहीं है ये बताना है। तो परियोजना दी हुई है और उससे संबंधित नदी दी हुई है। तो तुलबुल परियोजना ए ऑप्शन, झेलम नदी, कोल डैम परियोजना तो ये चिनाब है, और अलमाटी कृष्णा नदी है, हिडकल परियोजना है ये घटप्रभा है। तो देखो इसमें जो है ये जो बी ऑप्शन है ये सुमेलित नहीं है, क्योंकि ये चेनाब पे कोल डैम नहीं है, ये आपको देखने को मिलेगा सतलज पे, ठीक है, सतलज पे हिमाचल प्रदेश में देखने को मिलेगा ये, ठीक है। तो हिमाचल प्रदेश में ये देखने को मिलता है कोल डैम सतलज नदी पे, ना कि चिनाब नदी पे है, ठीक है। और ये तुलबुल परियोजना झेलम पे है, अलमाटी कृष्णा नदी पे है, और ये हिडकल जो है घटप्रभा नदी पे है। तो ये सारे और सुमेलित हैं, बी ऑप्शन इसका हमारा सही हो जाता है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट में निम्नलिखित में से कौन सा एक कथन डॉक्टर अंबेडकर के संबंध में सत्य नहीं है ये बताना है। तो देखो डॉक्टर अंबेडकर के बारे में बताना है। तो फर्स्ट है कि उन्होंने सिद्धार्थ कॉलेज की स्थापना की थी। सेकंड है वे बम्बई विश्वविद्यालय के प्रथम स्नातक थे। सी ऑप्शन है कि वर्ष 1922 में डिप्रेस्ड क्लास इंस्टीट्यूट की स्थापना की थी। और डी ऑप्शन है कि वर्ष 1920 में उन्होंने अपनी पत्रिका मूक नायक शुरू की थी। तो इसमें देखो ये बी वाला ऑप्शन ये सही है जो डॉक्टर अंबेडकर के बारे में कहा गया है, और सारे के सारे स्टेटमेंट हमारे सही हो जाते हैं, ठीक है, क्योंकि इन्होंने बम्बई विश्वविद्यालय के प्रथम स्नातक नहीं थे, ये आपको देखने को मिला था लंदन स्कूल ऑफ इकोनॉमिक्स जो था उसी के प्रथम स्नातक थे, जिन्होंने उससे स्नातक डिग्री प्राप्त की थी। तो ये हमारा सही हो जाता है, ये मतलब बी ऑप्शन ये गलत है उनके संबंध में, तो यही हमारा सही हो जाता है, गलत पूछा गया है। और उन्होंने मूक नायक पत्रिका का 1920 में उसकी शुरू की थी और डिप्रेस्ड क्लास इंस्टीट्यूट की 1922 में, और सिद्धार्थ कॉलेज की स्थापना इन्होंने की थी, सिद्धार्थ कॉलेज की, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में। नेक्स्ट में कहा गया कि निम्नलिखित में से कौन सा विकास बैंक के अंतर्गत शामिल नहीं किया जाता है। तो ए ऑप्शन है नाबार्ड, बी है सिडबी और सी ऑप्शन है राष्ट्रीय आवास बैंक, आईडीबीआई बैंक, ठीक है। तो देखो डी ऑप्शन ये गलत है, क्योंकि जो इसमें देखने को मिलेगा आईडीबीआई जो ये बैंक है ये विकास बैंक के रूप में नहीं जाने जाते हैं। भारत में चार विकास बैंक के अंतर्गत आते हैं, एक तो नाबार्ड आता है, सिडबी आता है, आवास विकास बैंक आता है और इसके साथ साथ एग्जिम बैंक मतलब आयात निर्यात बैंक, ठीक है। ये चार बैंकों को जो है विकास बैंक के अंतर्गत शामिल किया जाता है, क्योंकि विकासात्मक कार्यों के लिए ये लोन प्रोवाइड कराते हैं, ठीक है, ताकि इंफ्रास्ट्रक्चर क्रिएट किया जा सके। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में। नेक्स्ट में कहा गया है कि यूरोपीय नदी के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है ये बताना है। तो तो इसमें नदियां दी गई हैं और गिरने का स्थान दिया गया है कि कौन सी नदी कहाँ गिरती है। तो फर्स्ट है कि सीन नदी, तो इंग्लिश चैनल में राइन नदी, उत्तरी सागर में एल्ब नदी, बाल्टिक सागर में और डेन्यूब नदी काला सागर में। तो इसमें जो कौन सा सुमेलित नहीं है ये बताना है। तो देखो जो ये एल्ब नदी है ये हमारा सुमेलित नहीं है, क्योंकि ये बाल्टिक सागर में नहीं, ये भी उत्तरी सागर में ही गिरती है, ठीक है। और डेन्यूब काला सागर में गिरती है, राइन भी उत्तरी सागर में गिरती है और सीन नदी ये लंदन से निकलकर सीन नदी के किनारे ही लंदन बसा हुआ है और ये इंग्लिश चैनल में गिर जाती है। तो और सारे सुमेलित है, ये एल्ब नदी है ये भी उत्तरी सागर में ही गिरती है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट है यूरेशियाई देश तुर्की की सीमा किस सागर से नहीं लगती है ये बताना है। तो तुर्की देश की सीमा के बारे में बताना है। तो फर्स्ट ए ऑप्शन है कि काला सागर में नहीं लगती है, या फिर कैस्पियन सागर, बी ऑप्शन सी है मरमरा और डी है भूमध्य सागर। तो इसमें देखो ये बी ऑप्शन ये सही नहीं है, क्योंकि जो तुर्की की सीमा इससे नहीं लगती है कैस्पियन सागर से, काला सागर और मरमरा भूमध्य सागर इन सबसे जो है तुर्की की सीमा लगती है। लेकिन कैस्पियन सागर से बात करें तो इससे आपको देखने को मिलेगा इसे कजाकिस्तान की सीमा लगती है, ठीक है। कजाकिस्तान हो गया, तुर्क, और उसके बाद है तुर्कमेनिस्तान है, ठीक है, तुर्कमेनिस्तान है, ईरान है, अजरबैजान है और रूस, ये मतलब पांच कंट्री हैं, इनसे जो है कैस्पियन सागर की सीमा लगती है, ना कि तुर्की की, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट में सूची एक को सूची दो से मिलान करना है। तो फर्स्ट है कि सूची एक में दिए गए हैं कि मतलब ग्रंथियां दी गई हैं, मानव मानव में जो ग्रंथियां पाई जाती हैं और उनसे निकलने वाला हार्मोन्स दिए गए हैं, ठीक है। तो अग्न्याशय से निकलता है तो अग्न्याशय से सिटिक्रिन सिक्रिट्रिन हार्मोन निकलता है, ठीक है। एड्रीन एड्री एड्रेनालिन की बात करें तो इससे गुस्सा और डर वाला हार्मोन्स निकलता है। एस्ट्रोजन की बात करें तो इससे मादा हार्मोन्स निकलता है और पीयूष ग्रंथि से वृद्धि हार्मोन्स, ठीक है। तो ये हमारा सुमेलित हो जाता है तीन तीन दो एक चार, तीन दो एक चार। ऑप्शन देख लेते हैं कौन सा सही है हमारा, तीन दो एक चार हमारा डी ऑप्शन सही हो जाता है, तीन दो एक चार, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में। सूची एक और सूची दो से मिलान करना है, तो इसमें नृत्य दिए गए हैं और राज्य दिए गए हैं, ठीक है। तो कालबेलिया, तो कालबेलिया ये कहाँ का है नृत्य, इसके बारे में बात करता है। तो कालबेलिया की अगर हम बात करें तो ये राजस्थान में ये देखने को मिलेगा, ठीक है। और मुखौटा नृत्य के बारे में अगर हम बात करें तो ये जो मुखौटा नगर जो नृत्य होता है ये अरुणाचल प्रदेश में आपको देखने को मिलेगा। और छऊ जो होता है छऊ उड़ीसा में देखने को मिलेगा। और यक्षगान जो है ये कर्नाटक में देखने को मिलेगा, ठीक है। तो हमारा इसमें सही हो जाता है तीन एक तीन एक तीन एक चार दो, तो तीन एक चार दो हमारा बी ऑप्शन सही हो जाता है, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट में नाइट्रीकरण के प्रथम चरण में, तो बताना है कि नाइट्रीकरण के प्रथम चरण में क्या होता है। फर्स्ट ऑप्शन है कि अमोनिया का बदलाव नाइट्रेट में हो जाता है। सेकंड है नाइट्रेट का बदलाव अमोनिया में हो, नाइट्रोजन का बदलाव अमोनिया में हो जाता है। सी ऑप्शन की अमोनिया का बदलाव नाइट्राइट में होता है, इनमें से कोई नहीं। तो देखो सी ऑप्शन सही है। जो जो ये नाइट्रीकरण का जो नाइट्रोजन चक्र होता है, इसमें जो वायुमंडल की जो नाइट्रोजन स्थिरीकरण होती है मृदा में, जो दलहनी फसलों की मृदा होती है, जो दलहनी फसलों की जड़ों की ग्रंथियां पाई जाती हैं उसमें निमेटोड्स होते हैं, वो जो है उसे मतलब वायुमंडल की नाइट्रोजन को अपने अंदर संरक्षित करते हैं, उसका उपयोग ही करते हैं। तो पहली बार में क्या होता है कि ये जो बदलाव होता है ये नाइट अमोनिया में बदलाव होता है, अमोनिया का नाइट्रेट नाइट्राइट में बदलाव होता है, ठीक है। पहले नाइट्रोजन का अमोनिया में, फिर अमोनिया का नाइट्राइट में, और नाइट्राइट फिर बदलती है तो नाइट्रेट के रूप में एन एच थ्री के रूप में होती है, जिस जिसके रूप में पौधे उसे उपयोग कर पाते हैं। क्योंकि जो नाइट्रोजन होती है उसे सीधे जो हमारे पौधे होते हैं वो प्रयोग नहीं कर पाते हैं, ये नाइट्रेट के फॉर्म में प्रयोग करते हैं। लेकिन धान की फसल ऐसी है जो वो नाइट्रोजन को सीधे प्रयोग कर लेती है, ठीक है, अमोनिया के फॉर्म में। तो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट है कि भारत के प्रधानमंत्री के विषय में निम्नलिखित कथनों पर कौन सा सही नहीं है ये बताना है। तो वह राष्ट्रपति द्वारा नियुक्त किया जाता है, ना कि मनोनीत किया जाता है। बी ऑप्शन है कि वह संसद सदस्य को प्राप्त होने वाले वेतन व भत्ते प्राप्त करता है। सी है कि वह संसद के प्रति उत्तरदायी नहीं है। डी है कि वह मंत्रिपरिषद का वास्तविक नेता होता है। तो देखो ये जो हमारा है सी ऑप्शन ये गलत है, क्योंकि संसद में जो लोकसभा होती है, ठीक है, संसद में जो लोकसभा होती है उसके प्रति जो है उत्तरदायी तो होता है इसका, ठीक है, जो हमारा प्रधानमंत्री होता है। ये सामूहिक रूप से मंत्रिपरिषद जो होती है लोकसभा के प्रति उत्तरदायी होती है। तो ये हमारा गलत हो गया, जो इसमें कहा गया है उत्तरदायी नहीं होता है, तो ये गलत हो गया। और सारे हमारे स्टेटमेंट सही हैं, क्योंकि जो है राष्ट्रपति द्वारा जो है मनोनीत किया जाता, मतलब नियुक्त किया जाता है, ना कि मनोनीत किया जाता है, क्योंकि ये बहुमत दल का नेता होता है और वह सदस्य को प्राप्त होने वाले वेतन भत्ते भी प्राप्त करता है, मंत्रिपरिषद का वास्तविक नेता भी होता है, ठीक है। चलते नेक्स्ट क्वेश्चन में। नेक्स्ट में कहा गया कि निम्नलिखित युग्मों में से कौन सा एक सही सुमेलित नहीं है। तो उद्योग दिए गए हैं और उसके क्षेत्र दिए हुए हैं। तो फर्स्ट है तेल शोधन, तेल शोधन क्षेत्र बाकू, मतलब अजरबैजान की राजधानी है, और हीरा खनन क्षेत्र किम्बरले, कैडबरी उद्योग प्लाईमाउथ और ऊनी उद्योग ब्रेडफोर्ड। तो देखो इसमें कैडबरी उद्योग है, ये प्लाईमाउथ में स्थित नहीं है ये क्षेत्र। ये प्लाईमाउथ जो है ये यूएसए का क्षेत्र आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। यहाँ जल जलयान का निर्माण होता है, यानी पोत निर्माण होता है यहाँ, ये मतलब जलीय जहाज़ों का निर्माण यहाँ पे होता है प्लाईमाउथ में, और ये यूएसए के क्षेत्र है, अमेरिका का, ठीक है। लेकिन जो कैडबरी उद्योग है ये आपको देखने को मिलेगा शेफील्ड में, ब्रिटेन में पाया जाता है, देखने को मिलेगा ये कैडबरी उद्योग, ठीक है। तो ये हमारा गलत हो जाता है सी ऑप्शन। और सारे ऊनी वस्त्र जो है ब्रेडफोर्ड में, तेल शोधन बाकू अजरबैजान में स्थित है, और हीरा खनन क्षेत्र किम्बरले दक्षिण अफ्रीका में है, ठीक है। चलते नेक्स्ट क्वेश्चन में। नेक्स्ट है कि कालाहांडी का पठार किस क्षेत्र के अंतर्गत सम्मिलित किया जाता है। तो फर्स्ट है तेलंगाना का पठार, बी है कि तमिलनाडु का पठार, सी है कर्नाटक और डी है दंडकारण्य। तो ये डी ऑप्शन सही है क्योंकि ये दंडकारण्य का पठार जो देखने को मिलेगा ये कालाहांडी पठार के क्षेत्र के अंतर्गत सम्मिलित किया जाता है। ये उड़ीसा और छत्तीसगढ़ वाले क्षेत्र में देखने को मिलता है दंडकारण्य, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में। इसमें कहा गया कि अपवाह घाटी का अर्थ है, तो अपवाह घाटी के बारे में बताना है। तो फर्स्ट ऑप्शन है कि यह दो जल विभाजकों के बीच विभिन्न नदी तंत्रों का क्षेत्र है। सेकेंड बी है कि दो जल विभाजकों के बीच एक नदी तंत्र का क्षेत्र है। सी है कि बृहद जल निकाय जहां नदी अंततः मिलती है तक पूर्ण वाहित क्षेत्र है। इनमें से कोई नहीं, डी ऑप्शन। तो ये देखो बी ऑप्शन सही है क्योंकि दो जल विभाजकों के बीच एक नदी तंत्र का क्षेत्र होता है, ठीक है। इसी को जो है अपवाह घाटी के नाम से जानते हैं। ये अपवाह घाटी के अंतर्गत सिंचाई की जो परियोजनाएं होती हैं वो चलाई जाती हैं ताकि इससे जो है उस क्षेत्र की जो कृषि भूमि है उसको सिंचित किया जा सके, ठीक है। चलते नेक्स्ट क्वेश्चन में। नेक्स्ट है कि निम्नलिखित में से कौन ब्रिटिश अधीनस्थ क्षेत्र नहीं है। तो Saint Helena A option, B है फाकलैंड, सी है न्यू कैलिडोनिया और डी है पियर पिटकेयर्सन। तो इसका देखो सी ऑप्शन सही है क्योंकि ये न्यू कैलेडोनिया ये देखने को मिलेगा, ये फ्रांस के अंतर्गत आता है, ठीक है, ना कि ब्रिटेन के अंतर्गत। और सेंट हेलेना, फॉकलैंड द्वीप और पिटकेयर्सन ये तीनों के तीनों आपको देखने को मिलेंगे, तो ये ब्रिटेन के अधीनस्थ क्षेत्र हैं, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में। नेक्स्ट है कि विश्व प्रसिद्ध उलंग किस्म की चाय निम्नलिखित में से किस क्षेत्र में पैदा की जाती है। तो A option Bharat, B Kenya, C Taiwan और डी है श्रीलंका। तो ये सी ऑप्शन सही है, क्योंकि ताइवान जो है विश्व प्रसिद्ध उलंग किस्म की चाय पैदा करता है, जो ये बहुत ही कॉस्टली और अच्छी किस्म की चाय होती है, ठीक है। चलते नेक्स्ट क्वेश्चन में। नेक्स्ट है कि निम्नलिखित में से कौन सी सही सुमेलित नहीं है। तो ज्वालामुखी पर्वत दिए हुए हैं और उसके स्थान दिए हुए हैं। तो क्राकातोआ इंडोनेशिया, ठीक है, और चिम्बराजो इक्वाडोर और माउंट मियान फिलीपींस और माउंट मैकिनले कनाडा। तो ये डी ऑप्शन गलत है, क्योंकि माउंट मैकिनले ये कनाडा में नहीं अमेरिका में देखने को मिलता है, ठीक है, ना कि कनाडा में, ठीक है। तो ये हमारा गलत हो जाता है। और ये सारे हमारे माउंट मेयन ये फिलीपींस में है, चिम्बराजो इक्वाडोर में है और ये आपको देखने को मिलेगा क्राकातोआ इंडोनेशिया में है। तो ये हमारा डी ऑप्शन गलत हो जाता है, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में। नेक्स्ट है कि मत्स्य उत्पादन का प्रसिद्ध क्षेत्र न्यू फाउंडलैंड निम्नलिखित में से किस क्षेत्र के अधीन है? तो Canada A option, B Mexico, C संयुक्त राज्य अमेरिका और डी डेनमार्क है। तो देखो जो न्यू फाउंडलैंड को देखने को मिलेगा ये आपको देखने को मिलेगा कनाडा के अंतर्गत आता है, ये ए ऑप्शन इसका सही है, ठीक है। और ये न्यू फाउंडलैंड विश्व प्रसिद्ध जो है मत्स्य उत्पादन क्षेत्र है, क्योंकि यहाँ पे क्या होता है जो लेब्राडोर की ठंडी धारा और गल्फ स्ट्रीम की जो गर्म धारा यहाँ आकर मिलती है, तो ये मतलब एक मत्स्य उत्पादन क्षेत्र बनता है, क्योंकि ये बहुत ही मतलब ना तो यहाँ पे ज़्यादा टेम्परेचर होता है ना ही कम होता है। और यहाँ पे मछलियाँ जो है मछलियों के खाने के लिए जो प्लैंकटन्स होते हैं, सूक्ष्म जू प्लैंकटन्स एंड प्लांट प्लैंकटन्स, तो ये देखने को मिलते हैं, इसीलिए यहाँ पे मछलियाँ जो है बहुत अधिक मात्रा में मिलती हैं, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट में। नेक्स्ट में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए, दिए गए कूट की सहायता से आंसर देना है। तो फर्स्ट है वेंड दक्षिण अफ्रीका का प्रमुख घास क्षेत्र है, ठीक है। और सेकंड आर है कि अटलांटिक महासागर से चलने वाली पछुआ पवनों के निर्माण का प्रमुख कारण है। तो ये गलत है सेकंड, क्योंकि ये पछुआ पवनों का कारण नहीं है, ये शीतोष्ण कटिबंधीय क्षेत्र के कारण जो है वहाँ शीत जो घास के मरुस्थल पाए जाते हैं, ठीक है। तो ये हमारा सेकंड गलत हो गया, ए सही है, आर गलत है, ठीक है। तो सी ऑप्शन हमारा सही हो जाता है इसका। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट है कि हड़प्पा सभ्यता का एकमात्र स्टेडियम कहाँ स्थित है? तो ए ऑप्शन धौलावीरा, बी है कालीबंगन, सी है लोथल और डी है मोहनजोदड़ो। तो देखो ए ऑप्शन सही है, ये धौलावीरा में एकमात्र जो है हड़प्पा सभ्यता का स्टेडियम मिला था, ठीक है। तो इसके अलावा और कोई स्टेडियम नहीं देखने को मिले थे, तो ये धौलावीरा ए ऑप्शन सही है। चलते हैं नेक्स्ट में। नेक्स्ट है कि निम्नलिखित को सही कालक्रम में व्यवस्थित कीजिए। तो फर्स्ट है कि शक संवत का प्रारंभ और रुद्रादमन का जूनागढ़ अभिलेख, विक्रम संवत का प्रारंभ और सांची का स्तूप का निर्माण, ठीक है। तो ये कालक्रम में व्यवस्थित करना है कि कब किस मतलब किसकी स्थापना हुई है। तो देखो शक संवत को आपको देखने को मिलेगा ये अठहत्तर ईस्वी में देखने को मिला था, ठीक है, अठहत्तर ईस्वी में देखने को मिला था। रुद्रादमन की बात करें जो आया था ये रुद्रादमन का जूनागढ़ अभिलेख, तो इसको एक सौ पचास ईस्वी में जो है इसकी स्थापना की गई थी। और जो विक्रम संवत की बात करें तो ये आया था सत्तावन ईसा पूर्व में, ठीक है।
सत्तावन ईसा पूर्व में आया था। और जो ये सांची का स्तूप का निर्माण की बात करें तो इसका निर्माण की बात करें तो ये हुआ था तीसरी शताब्दी में, ठीक है, तीसरी शताब्दी ईसा पूर्व में हुआ था। तो इसमें जो देखने को मिलेगा तो इसमें कालक्रम में अगर हम लगाएं तो देखो चार जो सबसे पहले आया है तो सांची का स्तूप का निर्माण हुआ है, उसके बाद तीन विक्रम संवत आया है, ठीक है, ईसापुर सत्तावन ईसापुर, फिर जो है फर्स्ट आता है अठहत्तर ईसा ईस्वी में और 150 में आता है रुद्रादमन। तो हमारा डी ऑप्शन सही हो जाता है, चार तीन एक दो, ठीक है, तो हमारा ये डी ऑप्शन सही हो जाता है। चलते हैं नेक्स्ट में। नेक्स्ट में कहा गया कि निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए, दिए गए कूट की सहायता से उत्तर देना है। तो इसमें कहा गया इक्ता प्रथा द्वारा मुस्लिम शासकों शासक उत्तर प्रदेश में अपना शासन स्थापित करने में सफल रहे थे। और सेकंड आर है कि इक्ता प्रथा द्वारा दिल्ली सल्तनत के सुल्तान तुर्की अमीर वर्ग को नियंत्रित करना चाहते। तो ये दोनों स्टेटमेंट सही हैं, लेकिन दोनों जो है एक दूसरे की आर एक की व्याख्या नहीं करता, तो बी ऑप्शन सही हो जाता है, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट है कि सूची एक को सूची दो से मिलान करना है। तो इसमें विदेशी यात्री दिए हुए हैं और देश दिए हुए हैं। तो फ्रांसिस फ्रांसिस्को पेल्सपर्ट की बात करें तो ये जो फ्रांसिस पेल पेलसर्ट जो था ये डच था एक, ठीक है, डच से आया था। और विलियम हॉकिंस की बात करें तो ये इंग्लैंड से आया था, इंग्लिश ये विदेश यात्री था। और पे, पेत्रा देला वाले तो ये जो इटली का था। और फ्रांसिस वार्नियर ये फ्रांस का था। तो हमारा चार तीन दो एक, चार तीन दो एक, तो चार तीन दो एक डी ऑप्शन हमारा सही हो जाता है, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट है निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। तो काबुल का क्षेत्र, पंजाब का क्षेत्र, आधुनिक उत्तर प्रदेश का क्षेत्र और आधुनिक राजस्थान का क्षेत्र। तो उपयुक्त क्षेत्रों में से कौन बाबर के राज्य में सम्मिलित नहीं थे? तो जो बाबर आया था जिसने पंद्रह सौ छब्बीस में जो है यहाँ इसकी स्थापना की थी मुगल साम्राज्य की, ठीक है, तो उसी के बारे में बात करता है कि 1526 से 30 तक रहा था, तो उसके पास कौन-कौन से क्षेत्र सम्मिलित थे। तो इसमें जो देखने को मिलेगा, ठीक है, बाबर के संबंध में, तो देखो काबुल का क्षेत्र भी सम्मिलित था, पंजाब का था और ये आधुनिक उत्तर प्रदेश का, ये तीनों क्षेत्र थे। लेकिन राजस्थान का जो ये क्षेत्र था, ये आधुनिक राजस्थान, ये हमारे राजपूतों के पास था, ना कि इनके बाबर के कंट्रोल में था, ठीक है। तो ये हमारा नहीं पूछा है कौन सा क्षेत्र नहीं था, तो ये हमारा फोर्थ वाला गलत ऑप्शन सही हो जाता है, ठीक है, केवल फोर नहीं था इसके अंतर्गत। चलता है नेक्स्ट में। नेक्स्ट में निम्नलिखित भक्तिकालीन संतों में से कौन एक इस्लाम से प्रभावित थे? तो ए ऑप्शन है ज्ञानदेव, बी है नामदेव, सी है एकनाथ और डी है तुकाराम। तो देखो इसमें जो कहा गया है तो ये नामदेव जो थे बी ऑप्शन, ठीक है, नामदेव इस्लाम से प्रभावित थे। इनका जन्म बारह सौ सत्तर में हुआ था महाराष्ट्र में, ठीक है। और ये वैष्णव संप्रदाय को मानने वाले थे और वैष्णव संप्रदाय की स्थापना जो भागवत संप्रदाय की बात करें तो तुकाराम ने महाराष्ट्र में की थी। और ये ज्ञानदेव एकनाथ ये तीनों चारों लोग भी जो है इसे मतलब वैष्णव संप्रदाय से संबंधित हैं। चलते नेक्स्ट में। नेक्स्ट में कहा गया है कि कूट की सहायता से आंसर देना है। तो फर्स्ट ए ऑप्शन है कृष्ण देवराय के पुर्तगालियों कृष्ण देवराय के पुर्तगालियों से संबंध मधुर थे और पुर्तगालियों का बीजापुर से शत्रुता इसका एक प्रमुख कारण था। तो जो इसमें कहा गया है कि कृष्णदेव राय के बारे में, तो ये जो दोनों के दोनों स्टेटमेंटों में जो बात की गई है तो ये दोनों स्टेटमेंट सही हैं और ये आर ए की व्याख्या भी करता है, क्योंकि पुर्तगालियों का बीजापुर से शत्रुता इनका प्रमुख कारण था, ठीक है। तो ये पुर्तगालियों से संबंध इनके मधुर हुआ करते थे, ठीक है। तो ये ए ऑप्शन हमारा सही हो जाता है, ए और आर सही है और इनका जो व्याख्या भी करता है, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट है, नेक्स्ट है थर्टी टू क्वेश्चन नंबर इसमें कहा गया है कि गुप्त काल से संबंधित कथनों में से कौन सा एक सही नहीं है ये बताना है। तो फर्स्ट है कि वर्णों का आधार गुण और कर्म न होकर जन्म था और रोमन से व्यापार में अत्यधिक उत्थान हुआ था। सी है कि मंदिर निर्माण कला का जन्म हुआ था, इनमें से कोई नहीं। तो देखो ये बी ऑप्शन सही है, क्योंकि जो ये रोमन व्यापार में अत्यधिक उत्थान की बात करते तो नहीं, ये बहुत ही इनके संबंध व्यापारिक संबंध कम हो गए थे, ना कि बढ़े थे, ठीक है। तो ये हमारा गलत हो गया। और वर्णों का आधार गुण और कर्म ना होकर जन्म था, ठीक है। जन्म के आधार पर वर्ण निर्धारित होता था और मंदिर कला का जन्म इन्हीं के काल में हुआ है, गुप्त काल में, ठीक है। तो ये हमारा बी ऑप्शन सही हो जाता है इसका, ये सही नहीं है। नेक्स्ट है कि 16 अगस्त 1946 प्रत्यक्ष कार्रवाई दिवस को किस सरकार ने सार्वजनिक अवकाश घोषित किया है? तो उत्तर पश्चिमी सीमांत प्रांत ने, और बी ऑप्शन है पंजाब में, सी है बंगाल ने, उपरोक्त सभी। तो ये सी ऑप्शन सही है, क्योंकि जो बंगाल सरकार है वर्तमान की, इन्होंने ही घोषित किया था प्रत्यक्ष कार्रवाई दिवस, क्योंकि जब द्वि राष्ट्र थ्योरी को ठुकरा दिया गया था कि मतलब केवल एक ही राष्ट्र बनेगा, पाकिस्तान और हिंदुस्तान ना बनने के लिए कहा गया था, जो कैबिनेट मिशन आया था उसी के अंतर्गत। तो फिर तभी जिन्ना ने जो है प्रत्यक्ष कार्रवाई की थी ताकि बहुत लोगों की उसमें हत्या हो गई थी, इसीलिए जो है बंगाल सरकार ने घोषित किया था 16 अगस्त को अवकाश, ठीक है। चलते नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट है निम्नलिखित निम्नांकित में से कौन सा संस्थान असहयोग आंदोलन के दौरान स्थापित नहीं हुआ है? तो गुजरात विद्यापीठ, बिहार विद्यापीठ, काशी विद्यापीठ, जामिया मिलिया इस्मालिया इस, इस्लामिया दिल्ली, ठीक है। तो ये देखो डी ऑप्शन सही है, क्योंकि जामिया मिलिया इस्लामिया की स्थापना 1925 में हुई थी, ठीक है। और ये जो गुजरात विद्यापीठ, काशी, बिहार, ठीक है, ये विद्यापीठों की स्थापना जो है असहयोग आंदोलन के दौरान हुआ था इसकी स्थापना। तो ये गुजरात विद्यापीठ और बिहार काशी थी, तो डी ऑप्शन इसका सही हो जाता है। नेक्स्ट है कि बाण सागर नहर परियोजना उत्तर प्रदेश में कहाँ अवस्थित है? तो बाण सागर परियोजना के बारे में बताना है कि कहाँ अवस्थित है। तो चेन्नईपुर गांव मिर्जापुर, सरैया गांव मिर्जापुर या चेन्नईपुर गांव संत सॉरी चेन्नईपुर गांव संत कबीर नगर, ठीक है, बलिया डी ऑप्शन। तो देखो ये ए ऑप्शन सही है, चेन्नईपुर गांव जो मिर्जापुर का है, चेन्नईपुर गांव ये मिर्जापुर का है, यहीं स्थित है बाण सागर परियोजना, ये सोन नदी पर स्थित है, ठीक है।
सोन नदी पर ये आपको देखने को मिलेगी और इससे मिर्जापुर, प्रयागराज, संत कबीर नगर, चंदौली, ये चार राज्य जो हैं इससे जो है सिंचाई सुविधा और पेयजल की सुविधा प्राप्त कर सकेंगे, उससे जल प्राप्त कर सकेंगे, ठीक है। तो हमारा जो ये ए ऑप्शन सही हो जाता है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में। इसमें कहा गया कि निम्नलिखित में से कौन सी एक भारतीय कृषि की विशेषता नहीं है। तो ए ऑप्शन है मानसून पर निर्भरता, बी है कि वाणिज्यिक फसलों की प्रमुखता और सी है निजी क्षेत्र का सबसे बड़ा व्यवसाय, समस्याग्रस्त कृषि स्वरूप। तो देखो जो इसमें देखने को मिलेगा आपको तो बी ऑप्शन गलत है, क्योंकि वाणिज्यिक फसलों की प्रमुखता ये जो है आपको भारतीय कृषि की विशेषता नहीं है और उसके साथ साथ मानसून पर निर्भरता और निजी क्षेत्र का सबसे बड़ा व्यवसाय और समस्याग्रस्त कृषि स्वरूप, ये तीनों जो है आपको देखने को मिलते हैं, ठीक है। लेकिन वाणिज्यिक स्वरूप की कृषि की बात करें तो ये जो हमारा देखने को मिलता है यूरोपीय क्षेत्र और पश्चिमी क्षेत्र, ठीक है, पश्चिम उत्तर यानी अमेरिका का क्षेत्र या डेवलप कंट्रियों में ये देखने को मिलता है, ना कि इंडियन इंडिया में, ठीक है। नेक्स्ट है कि एपेडा, एपेडा के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। इसकी स्थापना संसदीय अधिनियम द्वारा दिसंबर उन्नीस सौ पचासी में हुई थी और कृषि निर्यात मामले में यह केंद्र सरकार की शीर्ष एजेंसी है। थर्ड है कि इसका प्रधान कार्यालय नई दिल्ली में स्थित है। तो उपयुक्त में से कौन सा कथन सही है ये बताना है। तो देखो ये देखो इसमें ये तीनों के तीनों इसके स्टेटमेंट सही एपेडा के संदर्भ में, क्योंकि ये शीर्ष एक मतलब कृषि निर्यात के मामले में केंद्र सरकार की शीर्ष एजेंसी है। इसका कार्यालय नई दिल्ली में, इसकी स्थापना जो है उन्नीस सौ पचासी में अधिनियम के द्वारा हुई थी। ये एक सांविधिक निकाय है, ठीक है। तो डी ऑप्शन सही हो जाता है इसका। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में। इसमें विश्व युवा कौशल दिवस मनाया जाता है। तो ए ऑप्शन ग्यारह जुलाई को, बी है पंद्रह जुलाई, सी है उन्नीस जुलाई और डी है अट्ठाईस जुलाई। तो ये ए ऑप्शन बी ऑप्शन सही है, जो पंद्रह जुलाई है इसी को मनाया जाता है विश्व युवा कौशल दिवस। और राष्ट्रीय युवा दिवस की बात करें कि कब मनाया जाता है तो ये बारह जनवरी को मनाया जाता है स्वामी विवेकानंद के उपलक्ष्य में, ठीक है, उनके जन्म दिवस पर। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट है कि अट्ठारह सौ नवासी में लंदन में स्थापित ब्रिटिश कमेटी ऑफ इंडिया के संबंध में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा सही है। तो इसकी स्थापना कांग्रेस के लिए समर्थन प्राप्त करने के उद्देश्य से की गई थी। इस समिति ने इंडिया नामक साप्ताहिक पत्र निकाला था और इसकी अध्यक्षता दादा भाई नौरोजी ने की थी, ठीक है। तो देखो ये जो हुई थी जो उन्नीस सौ अट्ठारह सौ नवासी में जो लंदन में स्थापित की गई थी British committee of British committee of India, ठीक है, इसकी जो अध्यक्षता दादा भाई नौरोजी ने नहीं की थी। इसकी अध्यक्षता आपको देखने को मिली थी जो आ, हमारे थे डिग्बी साहब, मतलब विलियम डिग्बी जो थे, ठीक है, उन्होंने ही इसकी स्थाप अध्यक्षता की थी, ना कि दादा भाई नौरोजी ने। और इस समिति ने इंडिया नामक साप्ताहिक पत्र निकाला था और इसकी स्थापना कांग्रेस के समर्थन से प्राप्त करने के उद्देश्य से की गई थी। तो ये दोनों स्टेटमेंट है सही हैं और थर्ड हमारा गलत हो जाता है, तो सी ऑप्शन सही है हमारा, एक और दो। चलते हैं नेक्स्ट। नेक्स्ट में कहा गया कि अरविंद घोष के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। तो फर्स्ट है कि उन्होंने कर्म योगी योगिन कर्मयोगी नामक पत्र संस्कृत में लिखा निकाला था और इन्हें अलीपुर अलीपुर षड्यंत्र केस में काला पानी की सज़ा दे दी गई थी। तो दोनों स्टेटमेंट सही हैं क्योंकि जो अलीपुर षड्यंत्र हुआ था 1908 का, ठीक है, 1908 में जो अलीपुर षड्यंत्र हुआ था उसी के अंतर्गत इन्हों, इनको काला पानी की सज़ा भी दी गई थी। हालांकि बाद में इन्हें छोड़ भी दिया गया था। तो दोनों स्टेटमेंट सही हैं, तो सी ऑप्शन हमारा सही हो जाता है। नेक्स्ट है कि हमारा निम्नलिखित में से कौन एक अखिल भारतीय किसान सभा के महासचिव थे? तो ए ऑप्शन है स्वामी सहजानंद सरस्वती, एन जी रंगा और स्वामी श्रद्धानंद सरस्वती, साधु सीताराम दास। तो ये बी ऑप्शन सही है, जो एन जी रंगा थे, ठीक है, यही अखिल भारतीय किसान सभा के महासचिव थे और इसके अध्यक्ष स्वामी सहजानंद सरस्वती थे। इसकी स्थापना 1936 में की गई थी, ठीक है, तो ये हमारा बी ऑप्शन सही हो जाता है। नेक्स्ट है कि निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए, दिए गए कूट की सहायता से उत्तर बताना है। तो सर जॉन लॉरेंस को भारत के रक्षक की उपाधि प्रदान की गई थी। सेकेंड है दिल्ली पर दोबारा कब्जा करने की करने में इनकी महत्वपूर्ण भूमिका थी। तो ये दोनों के दोनों स्टेटमेंट सही हैं और जो ये देखने को ये ए और आर दोनों सही हैं और ए आर ए की व्याख्या भी करता है, ठीक है, क्योंकि लॉरेंस को ही भारत का रक्षक माना जाता था, इन्होंने ही दिल्ली पर दोबारा कब्जा किया था, ठीक है, तो ये हमारा ए ऑप्शन सही हो जाता है, ठीक है। नेक्स्ट है कि इल्बर्ट बिल विवाद के इल्बर्ट बिल विवाद किससे संबंधित था? तो ए ऑप्शन है भारतीय अंग्रेजी शिक्षा के विरोध से संबंधित, भारत के दस्तकारों द्वारा बनाया गया वस्त्रों पर निर्यात प्रबंध से, और सी ऑप्शन है कि यूरोप के लोगों के मामले की सुनवाई के लिए भारतीय न्यायाधीशों पर लगाई गई अयोग्यता को ठहरा हटाया जाना, और डी है इनमें से कोई नहीं। तो ये सी ऑप्शन सही है क्योंकि जो इल्बर्ट बिल हुआ था उन्नीस सौ अट्ठारह सौ जो है तिरासी में, ठीक है, तो इसमें यही हुआ था कि जो अंग्रेज लोग कह रहे थे कि जो कोई भी न्यायाधीश है जो भारत का है वो अंग्रेज़ों की सुनवाई नहीं कर सकता है, उसी अयोग्यता को हटाने के लिए ये वाइट म्यूटनी भी हुई थी, उसी के बारे में ये था एल्बर्ट बिल, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में। नेक्स्ट है कि निम्नलिखित में से कौन सा एक सही सुमेलित नहीं है? तो फर्स्ट है लेखक दिए हुए हैं और पुस्तक दिए हुए हैं, नहीं तो सही सुमेलित बताना है कौन सा है कि एक सही सुमेलित है। तो जवाहरलाल नेहरू विंस फ्रीडम और अरविंद घोष द लाइफ डिवाइन और Rafiq Zakaria freedom at midnight और Surendra Banerjee the Indian struggle. तो ये बी ऑप्शन सही है क्योंकि द लाइफ और डिवाइन जो है इसकी रचना अरविंद घोष ने की थी, लेकिन जो इंडिया विंस फ्रीडम की बात करें तो इसकी स्थापना अबुल कलाम आज़ाद ने की थी, ठीक है। और अगर जो मिडनाइट फ्रीडम एट मिडनाइट की अगर हम बात करें तो इसकी जो है स्थापना लॉरी कॉलेज और डोमिनिक नेपियर ने की थी, और इंडियन स्ट्रगल की बात करें तो नेता सुभाष चंद्र बोस ने इसकी स्थापना की थी, ठीक, इसकी रचना की थी, ठीक है, इस पुस्तक की। तो हमारा बी ऑप्शन सही होता है, the life और डिवाइन अरविंद घोष। नेक्स्ट है निम्नलिखित में से कौन सा एक चोल साम्राज्य में अति महत्वपूर्ण समुद्री बंदरगाह था? तो काकीनाडा ए, बी है मोटुपल्ली, सी है पुहार और मछलीपट्टनम डी है। तो ये सी ऑप्शन सही है। जो पुहार है ये देखने को मिला था चोल साम्राज्य में अति महत्वपूर्ण समुद्री बंदरगाह था, ठीक है, तो पुहार ये सही हो जाता है हमारा।
इसी को जो है कावेरी कावेरी पत्तनम के नाम से भी जाना जाता है। नेक्स्ट है कि नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए, दिए गए कूट की सहायता से आंसर बताना है। तो फर्स्ट है कि उल्बी महमूद गजनवी का दरबारी कवि था। उल्बी ने तारीख ए सुबुतगीन की रचना की थी, तो ये उल्बी ने जो है नहीं की थी, उतबी ने नहीं की थी। जो ये तारीख सुपुतगीन की रचना, इसकी जो रचना आपको बैहाकी ने की थी, ठीक है, बैहाकी ने इसकी रचना की थी, तो ये हमारा गलत हो जाता है। फर्स्ट ऑप्शन सही है तो हमारा ए सही होता है, आर गलत है तो सी ऑप्शन हमारा सही हो जाता है, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट। नेक्स्ट में निम्नलिखित युग्म में से कौन सा एक सही सुमेलित नहीं है ये बताना है। तो कीर्ति स्तंभ, राणा कुंभा, नौरोज, बलबन, इब्नु बतूता, अफ्रीका, तारीख ए नासरी, इब्नु बतूता। तो देखो डी ये गलत है क्योंकि तारीख ए नासरी की रचना इब्नु बतूता ने नहीं की थी, इसकी रचना जो मिनहानुद्दीन सिराज ने की थी, ठीक है, तो ये हमारा गलत हो जाता है, तो डी ऑप्शन गलत है। कीर्ति स्तंभ राणा कुंभा ने इसकी स्थापना की थी, नौरोज, बलबन और इब्नु बतूता अफ्रीका से आने वाला मोरक्को देश से, अफ्रीकी कॉन्टिनेंट से आया हुआ था, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट में। नेक्स्ट में कहा गया कि एस्किमो एस्किमो प्रजाति से संबंधित है, तो कौन कौन से संबंधित है? कयाक है फर्स्ट है, सेकेंड इग्लू और रेनडियर, हारपून। तो देखो ये तीनों चारों के चारों जो है एस्किमो जनजाति से संबंधित है, ठीक है। तो डी ऑप्शन सही है क्योंकि इग्लू इनका बर्फ का घर होता है, हारपून जो है एक प्रकार का हथियार होता है, और रेनडियर एक मतलब कुत्ते की प्रजाति होती है, और कयाक जो होती है ये जो सील मछली होती है उसी की मछली की खाल से ये लोग नाव बनाते हैं, ठीक है। तो ये चारों के चारों इससे संबंधित है। नेक्स्ट है कि भारत अधिकतम वर्षा भारत में अधिकतम वर्षा पश्चिमी मानसून से प्राप्त होती है और भारत में पवनों की दिशा पश्चिम दक्षिण पश्चिमी होने के पीछे निम्नलिखित कारण है। तो कैरियोलिस बल है, बंगाल की खाड़ी की तुलना में अरब सागर में अधिक वाष्पीकरण होता है और उत्तरी भारत में गर्म तथा अत्यंत निम्न दाब क्षेत्र है। तो देखो फर्स्ट एंड थर्ड तो सही है क्योंकि इसका उत्तरी भारत में जो आपको देखने को मिला गर्म एवं अत्यंत निम्न दाब है और कैरियोलिस बल जो है इसका मुख्य कारण है। लेकिन जो बंगाल की खाड़ी में है जो इसमें वाष्पीकरण अधिक होता है अरब सागर अरब अरब सागर की अपेक्षा में, तो ये गलत हो गया, ठीक है। तो हमारा जो है एक और तीन सही है, सी ऑप्शन। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट है हमारा निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है। फर्स्ट है कि नरेंद्र आचार्य नरेंद्र देव, सेकेंड है कि जयप्रकाश नारायण, थर्ड है कि अच्युत पटवर्धन। तो कौन सा उन्नीस सौ उन्नीस सौ चौंतीस में कांग्रेस समाजवादी दल से संबंधित थे? तो देखो इसमें जो है ये तीनों के तीनों जो है आचार्य नरेंद्र देव, जयप्रकाश नारायण और अच्युत पटवर्धन, ये पटवर्धन, ये तीनों के तीनों जो है समाजवादी दल से संबंधित थे, तो हमारा डी ऑप्शन सही हो जाता है, ठीक है, उपरोक्त सभी। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट है कि सविनय अवज्ञा आंदोलन के दौरान उत्तर पश्चिमी सीमा प्रांत के कबीलियों द्वारा किन्हें मलंग बाबा की उपाधि प्रदान की गई थी? तो फर्स्ट ऑप्शन है कि महात्मा गांधी को, सेकंड जवाहरलाल नेहरू, खान अब्दुल गफ्फार खान को और अरुणा आसफ अली को। तो ये देखो ए ऑप्शन सही है क्योंकि जो है महात्मा गांधी को ये उपाधि दी गई थी जो डांडी मार्च किया था उन्नीस सौ तीस में, उसी के उपलक्ष्य में, ठीक है। नेक्स्ट है कि जेनेटिक जैविक घड़ी कहाँ स्थित होती है? तो फर्स्ट है कि cerebrum, cerebellum, B hypothalamus, C है मेड्यूला और डी है इनमें से कोई नहीं। तो ये बी ऑप्शन सही है क्योंकि जो हाइपोथैलेमस होता है यहीं जैविक घड़ी स्थित होती है। ये जो है जो हमारा मस्तिष्क का अग्रभाग का पार्ट होता है, ठीक है। और सेरिब्रम और मेडुला ये पश्च भाग का भाग होता है। सेरिब्रम, सेरिब्रम में क्या होता है कि इसमें जो हमारी मांसपेशियां हैं उनका नियंत्रण किया जाता है और मेडुला ऑब्लिगेटा है जो अनैच्छिक क्रियाएं हैं उनका नियंत्रण होता है, जैसे छींकना या वोमिटिंग होना, ऐसी क्रियाओं का, ठीक है। चलते नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट है कि निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन सत्य है। तो फर्स्ट है कि जब सूर्य, पृथ्वी और चंद्रमा एक सरल रेखा में होते हैं तो इस स्थिति को युत विवित कहते हैं, मतलब सिजगी स्थिति कहते हैं। सेकंड है कि युति चंद्रमा की स्थिति होती है जबकि वियुति सूर्य ग्रहण की स्थिति होती है। तो ये गलत है क्योंकि जो युति होती है ये सूर्य ग्रहण की स्थिति होती है और वियुति जो होती है चंद्रमा की स्थिति होती है। तो ये सेकेंड स्टेटमेंट गलत हो गया, फर्स्ट हमारा सही है, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। इसे शान फतेहपुर के नाम से निम्नलिखित में से कौन सा एक इमारत जानी जाती है। तो ए ऑप्शन बुलंद दरवाजा, बी है जामा मस्जिद, सी है शेख सलीम चिश्ती का मकबरा और डी इनमें से कोई नहीं। तो ये बी ऑप्शन है कि ये जामा मस्जिद जो अकबर ने बनवाई थी फतेहपुर सीकरी में, ठीक है, इसी को शान फतेहपुर के नाम से जाना जाता है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में। नेक्स्ट है कि निम्नलिखित में से किस वायसराय के कार्यकाल में भारतीयों को राय बहादुर और खान बहादुर की उपाधि प्रारंभ की गई थी? तो Lord Dufferin, Lord Mayo, Lord Ripon और लॉर्ड लिटन, ठीक है। तो इनके बारे में बताना है कि किसको जो है ये उपाधि प्रदान की जाती थी किसके शासनकाल में। तो डी ऑप्शन इसका सही है, जो लॉर्ड लिटन है इन्हीं के शासनकाल में राय बहादुर और खान बहादुर की उपाधि प्रदान की जाती थी। नेक्स्ट है कि निम्नलिखित कथनों में से कौन सा वित्तीय आपात के प्रभाव हैं? तो सभी धन विधेयकों और वित्तीय विधेयकों को राष्ट्रीय आपात के विचार हेतु आरक्षित रखना। सेकेंड है कि राज्य सेवा में लगे सभी लोगों के वेतन भत्तों में कटौती करना। तो ये दोनों के दोनों स्टेटमेंट सही हैं, तो हमारा सी ऑप्शन सही हो जाता है। और जो वित्तीय आपात होता है ये जो है आर्टिकल 360 के अंतर्गत इसका प्रोविज़न किया जाता है, जिसके अंतर्गत जो है सभी जो है वित्तीय विधेयक और धन विधेयक को राष्ट्रपति के लिए आरक्षित किया जा सकता है और राज्य सेवा में लगे अधिकारियों के वेतन और भत्तों में कटौती की जा सकती है, ठीक है। नेक्स्ट है कि निम्नलिखित में से किस आधार पर सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीशों को उसके पद से हटाया जा सकता है? तो फर्स्ट है कि संविधान का अतिक्रमण, सिद्ध कदाचार, बी है असमर्थता और डी है बी और सी। तो इसका डी ऑप्शन सही है क्योंकि जो सिद्ध कदाचार और असमर्थता के आधार पर जो है सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश को हटाया जा सकता है, ठीक है। तो ये दो आधार होते हैं इनके। चलते हैं नेक्स्ट में। नेक्स्ट में कहा गया कि निम्नलिखित में से कौन सा एक विद्युत चुंबकीय तरंगों की आवृत्ति मापने का यंत्र है? तो ए ऑप्शन है ऑडियोमीटर, बी है ओडोमीटर और सी है गायरो गायरोस्कोप, डी है ओंडोमीटर। तो इसका डी ऑप्शन है क्योंकि जो विद्युत चुंबकीय तरंगों की आवृत्ति मापने का यंत्र होता है वो ओंडोमीटर होता है, ठीक है। निम्न निम्नलिखित में से कौन सा एक भारतीय समाज की सामाजिक आर्थिक संरचना को प्रदर्शित करता है? तो फर्स्ट ऑप्शन है अधिक ग्रामीण जनसंख्या, बी ऑप्शन है कि विभिन्न धर्म, सी है कि विभिन्न संस्कृति और सी है डी है निर्धनता। तो ये डी ऑप्शन है जो मतलब भारतीय समाज की सामाजिक आर्थिक संरचना को प्रदर्शित करता है, ये निर्धनता प्रदर्शित करता है क्योंकि समाज के लोग निर्धन होते हैं तो आर्थिक स्थिति भी प्रदर्शित हो रही है क्योंकि निर्धन है और वो समाज से जुड़े हुए हैं, ठीक है। तो सामाजिक आर्थिक संरचना को प्रदर्शित करते हैं। नेक्स्ट है कि उत्तर प्रदेश में कत्था नगरी के लिए प्रसिद्ध जिला है, तो ए ऑप्शन कानपुर, बी है मेरठ, सी है मथुरा, डी है बरेली। तो डी ऑप्शन सही है, ये बरेली जो है कत्था उद्योग के लिए प्रसिद्ध है, यहाँ बहुत मात्रा में कत्था उगा मतलब कत्थे का उत्पादन होता है, ठीक है। नेक्स्ट है कि उत्तर प्रदेश को कितने पारिस्थितिकी क्षेत्रों में बांटा गया है, तो कितने पारिस्थितिकी क्षेत्र हैं, तो ए ऑप्शन है सोलह, बीस पारिस्थितिकी क्षेत्र या फिर पच्चीस या अट्ठाईस। तो बी ऑप्शन सही है, ये बीस पारिस्थितिकी क्षेत्रों में बांटा गया है। और इसमें आपको उसके साथ साथ इसे उत्तर प्रदेश को जलवायु क्षेत्रों की बात करें तो इसे नौ जलवायु क्षेत्रों में बांटा गया है, ठीक है। बीस पारिस्थितिकी क्षेत्र मतलब इकोलॉजिकल रीजन और क्लाइमेटिक रीजन की बात करें तो नाइन। नेक्स्ट है भारत में योजना अवकाश का काल था, तो उन्नीस सौ इकसठ से छियासठ, उन्नीस सौ उनहत्तर से चौहत्तर, उन्नीस सौ छियासठ से उनहत्तर और उन्नीस सौ चौहत्तर से उन्यासी, ठीक है। तो ये बी सी ऑप्शन सही है क्योंकि उन्नीस सौ छियासठ से उन्नीस सौ उनहत्तर में जो भारत में योजना अवकाश देखा गया था, ठीक है। नेक्स्ट है कि निम्नलिखित में से किस पंचवर्षीय योजना में चौदह बैंकों का राष्ट्रीयकरण किया गया था, तो छठी पंचवर्षीय योजना में, चौथी पंचवर्षीय योजना में, सातवीं पंचवर्षीय योजना में या तीसरी पंचवर्षीय योजना में। तो ये बी ऑप्शन सही है। ये चौथी पंचवर्षीय जो योजना थी उन्नीस सौ उनहत्तर से उन्नीस सौ चौहत्तर, उन्नीस सौ चौहत्तर की, ठीक है। इसी के अंतर्गत उन्नीस सौ उनहत्तर में जो चौदह बैंकों का राष्ट्रीयकरण किया गया था। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में। नेक्स्ट है कि निम्नलिखित में से कौन सा सही सुमेलित नहीं है, तो कार्यक्रम है और वर्ष दिए गए हैं। तो हरित क्रांति उन्नीस सौ छियासठ से सड़सठ, बीस सूत्री कार्यक्रम उन्नीस सौ पचहत्तर, ट्राइसियम उन्नीस सौ उन्यासी, ठीक है, काम के बदले अनाज कार्यक्रम उन्नीस सौ नवासी। तो ये ये गलत है, उन्नीस सौ नवासी में काम के बदले अनाज कार्यक्रम नहीं चलाया गया था। ये कार्यक्रम जो है उन्नीस सौ सतहत्तर से उन्नीस सौ सतहत्तर से अठहत्तर के में चलाया गया था। तो ये डी ऑप्शन हमारा गलत हो जाता है इसमें, ठीक है, डी। नेक्स्ट है कि निम्नलिखित कथनों में से कौन सा सही है, तो भारत सही है। तो निर्धनता के मापन हेतु निरपेक्ष प्रतिमान का सर्वप्रथम प्रयोग ए ओ ए एफ ए ओ के प्रथम महानिदेशक आर वायर्ड ने उन्नीस सौ पैंतालीस में किया था। सेकेंड, सापेक्ष गरीबी मापन विधि को हेड काउंट विधि भी कहा कहते हैं। तो देखो ये सापेक्ष गरीबी को नहीं, निरपेक्ष गरीबी को हेड काउंट मापन विधि कहते हैं, ना कि सापेक्ष गरीबी को। तो ये हमारा गलत हो गया, फर्स्ट स्टेटमेंट सही है तो हमारा ए ऑप्शन सही हो जाता है, केवल एक, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट। किसी देश की श्रम शक्ति में सम्मिलित हैं तो रोजगार में लगे लोगों की संख्या, बी ऑप्शन है कि रोजगार में लगे लोगों तथा बेरोजगारों की संख्या, सी ऑप्शन है रोजगार तलाश रहे लोगों की संख्या, इनमें से कोई नहीं। तो देखो जो बी ऑप्शन है ये सही है क्योंकि जो श्रम शक्ति है जो भारत में पंद्रह से उनसठ वर्ष की आयु वर्ग के जो लोग हैं उन्हें जो है ये भारत की श्रम शक्ति है, ठीक है। इसमें रोजगार में लगे और बेरोजगार जो काम ढूंढ रहे हैं, ठीक, उन दोनों को शामिल किया गया। ये सभी के सभी इतने आयु वर्ग वाले श्रम शक्ति की सब श्रम शक्ति के अंतर्गत आते हैं, चाहे वो रोजगार कर रहे हों या रोजगार में लगे हों या ना लगे हों, ठीक है। नेक्स्ट है कोलोराडो पठार के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों का चयन कीजिए। तो यह राकी व वचास श्रेणी के मध्य स्थित है, यहाँ से कोलोराडो नदी निकलती है, ठीक है। तो यहाँ से देखो कोलोराडो नदी भी निकलती है इससे, और ये राकी और वचास के मध्य स्थित है। ये आपको देखने को मिलेगा जो यूएसए में उत्तरी उत्तरी अमेरिका कॉन्टिनेंट में ये नदी देखने को मिलती है, ठीक है, कोलोराडो। तो हमारे दोनों के दोनों स्टेटमेंट ये हमारे सही हो जाते हैं। चलते हैं नेक्स्ट में। नेक्स्ट में कहा गया कि निम्नलिखित में से कौन सी नदी पश्चिम पार डेल्टा का निर्माण करती है? तो फर्स्ट ऑप्शन है यू, यूक्रेन, यूक्रा, यूकान और सेकंड है Missouri, Mackenzie, C option, D है मिसिसिपी। तो ये डी ऑप्शन सही है। ये मिसिसिपी जो नदी है ये पश्चिम पात डेल्टा का निर्माण करती है, उसके लिए प्रसिद्ध है, ठीक है। ये भी जो है ये आ, हमारी इटास्का झील से निकलती है और अटलांटिक महासागर में गिर सकती है, उसी के मुहाने पे ये जो है पश्चिमी पात डेल्टा का निर्माण भी करती है। नेक्स्ट है कि सूची दी गई है, उसमें देश हैं और राजधानी दी हुई है, ठीक है। तो उसको बताना है कि कौन सी मतलब किसकी राजधानी है। तो कोलंबिया की बात करें तो जो ये कोलंबिया की राजधानी है बगोटा है, उरुग्वे की मोंटेवीडियो है और इक्वाडोर की क्यूटो है, बोलिविया की लापाज है, ठीक है। तो दो एक चार तीन, दो एक चार तीन ऑप्शन हमारा कौन सा सही है? दो एक चार तीन हमारा सी ऑप्शन सही हो जाता है, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में। इसमें कहा गया कि अर्जेंटीना का चाको मैदान किसके उत्पादन के लिए प्रसिद्ध है? तो ये फर्स्ट ऑप्शन है कि कपास, सेकंड है रेशम और थर्ड सी है कि कहवा और रबड़। तो ये ए ऑप्शन है क्योंकि ये जो अर्जेंटीना का चाको मैदान है कपास के लिए प्रसिद्ध है। यहाँ कपास की लिए जो है मिट्टी बहुत मात्रा में उपलब्ध है क्योंकि काली मिट्टी में कपास का उत्पादन होता है। यहाँ काली मिट्टी बहुत ज़्यादा मात्रा में पाई जाती है जिससे वहाँ पे कपास ज़्यादा मात्रा में उत्पादन होता है। नेक्स्ट है मैसिना जलसंधि अलग करता है। तो ये ऑप्शन है ब्रिटेन और फ्रांस को, बी है कि स्पेन और मोरक्को को, सी है कि इटली और मिसिसिपी सिसिली द्वीप को और डी है आयरलैंड और इंग्लैंड को। तो ये सी ऑप्शन सही है। जो ये भूमध्य सागर में आपको देखने को मिलेगा इटली और सिसिली के मध्य ये मेसिना जल संधि है, ठीक है। ये इटली और सिसिली को अलग करती है। चलते नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट है बरगन पहाड़ी तेल क्षेत्र और मीना अल मीना अल अहमदी पत्तन अवस्थित है। तो बरगन पहाड़ी तेल क्षेत्र और मीना अल मेहदी क्षेत्र कहाँ अवस्थित है? तो A option Saudi Arab, B Kuwait, C Lebanon, D Oman. तो ये बी ऑप्शन है, ये कुवैत में स्थित है दोनों क्षेत्र। निम्नलिखित में से किस एक शासक को वैष्णव उपनाम यानी ना नागरी दास था जिसने कृष्ण की प्रशंसा में छंद लिखे थे? तो ये ऑप्शन है कि मतलब राजा सावंत सिंह भी है, राजा छत्रपाल, राजा हरि सिंह और राजा कुशाल सिंह। तो ये ऑप्शन सही है। जो राजा सावंत सिंह है इन्होंने ही लिखा था वैष्णव के छंद, इन्होंने ही कृष्ण की प्रशंसा में छंद लिखे थे और इन्हीं का नाम था जो वैष्णव उपनाम मतलब नागरी दास था, ठीक है। और ये अजमेर के किशनगढ़ शासक थे। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में। नेक्स्ट है निम्नलिखित मुगल बादशाहों में कौन एक नास्तालीक लिखने में निपुण था? तो नास्तालीक ए ऑप्शन है फारूक सियर, बी है हुमायूं, सी है बाबर और डी है औरंगजेब। तो ये डी ऑप्शन सही है। जो औरंगजेब था ये नास्तालीक लिखने में निपुण था, ये फारसी भाषा की एक शैली है, ठीक है। नेक्स्ट है कि निम्नलिखित में से किस एक गवर्नर ने राजस्व सुधारों को व्यवस्थित करने हेतु तो परीक्षण एवं अशुद्धि के नियम को अपनाया था? तो लॉर्ड क्लाइव, लॉर्ड हेस्टिंग और सी ऑप्शन है लॉर्ड वेलेजली और लॉर्ड डलहौजी डी ऑप्शन है। तो इसमें जो देखने को मिलेगा जो ये वॉरेन हेस्टिंग है, ठीक है, बी ऑप्शन, इन्होंने ही परीक्षण और अशुद्धि के नियम को अपनाया था, क्योंकि ये कहते थे कि पहले उसका परीक्षण करो, अगर उसमें कोई त्रुटि होती है तो उसमें फिर सुधार करो, ठीक है। और इन्हें ही लॉर्ड हेस्टिंग को ही आपको देखने को मिलता, इन्हें को बनाया गया था, ठीक है। तो ये हमारे मतलब 75 में मतलब 75 क्वेश्चन यानी फर्स्ट पार्ट हमारा से पूरा हो गया, सेकेंड पार्ट आपको कल मिल जाएगा, ठीक है। तो आप लोग इसको एंजॉय कर सकते हैं और अगर वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक किए लाइक कीजिए और अपने दोस्तों को शेयर कीजिए, ठीक है। वीडियो देखने के लिए थैंक यू। और अगर इसका पीडीएफ चाहिए तो मेरा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लीजिए, उसका लिंक नीचे दिया गया है, ठीक है। वहाँ से आप इसका पीडीएफ भी प्राप्त कर सकते हैं ताकि आप रिवीजन कर पाएँ। और देखो ये जो हमारा ग्यारह अक्टूबर को एग्ज़ाम होने वाला है, देखो अब एग्ज़ाम कोई टलेगा नहीं, ठीक है। ये ग्यारह अक्टूबर को एग्ज़ाम होके ही रहेगा, तो आप लोग अब कोई भी मतलब कोताही मत बरतिए और अपना जो है अब लग जाइए बिल्कुल एकदम तैयारी के साथ, वरना अब अगर आप लोगों ने लापरवाही की तो समझ लो 2020 का जो ये PCS है ये आप क्वालिफाई नहीं कर पाएंगे। BEO का एग्ज़ाम हुआ है, आप लोगों ने देखा ही होगा कि कितना टफ पेपर बनाया गया है, ठीक है। अगर ऐसे ही और ऐसे ही आएगा आएगा क्या ऐसे ही आना है पेपर, ये समझ लो। तो तैयारी आप लोगों को ज़ोर शोर से करनी है। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।